तो भाई सिनेमा के इतिहास में सबसे गलत डेट पे फिल्म रिलीज करना, लोग फिल्म देखेंगे या पूजा करेंगे, लेकिन फैंस को जरा सा भी डर नहीं था। पता है क्यों? क्योंकि फिल्म के अंदर salman khan है और ये जिस डेट पे पिक्चर रिलीज करते हैं वो अपने आप दिवाली बन जाती है। जी boss, Tiger 3 first day first show देखकर आई हूँ मैं और यकीन नहीं करोगे तुम, पहली बार इतने सालों में किसी salman khan फिल्म में बुराई ढूंढना अच्छाई ढूंढने से ज्यादा मुश्किल हो रहा है। और हाँ भैया, शुरू में ही बताना पड़ेगा, ये जो लोग लॉजिक लॉजिक वाला बाजा लेकर आए हैं इस वीडियो को देखने, आप वहीं से गुड बाय हो जाओ, नहीं मिलेगा फिल्म में भी और इस review में भी। कुछ फिल्में एक्सपीरियंस की जाती हैं, उनको सॉल्व नहीं किया जाता, मैथ्स नहीं है सब कुछ। तो कहानी किस बारे में है ये समझाने के लिए फिल्म में salman khan की बोली गई एक लाइन बिल्कुल परफेक्ट है। ये कहानी मेरी नहीं, अतीश रहमान की है। हाँ जी, लॉर्ड इमरान का कमबैक हुआ है इस खतरनाक पाकिस्तानी एजेंट जिसने खाई है कसम, दुनिया के नक्शे से हिंदुस्तान को मिटा देंगे हम। लेकिन दिक्कत यह है कि हिंदुस्तान के नक्शे में जंगल भी आता है और इस जंगल में रहता है टाइगर, जिससे बेहतर शिकार कोई दूसरा जानवर नहीं कर पाता है। अब मैंने emraan hashmi के नाम के आगे लॉर्ड लगाया है, इतनी इज्जत दी है तो इसकी कोई तो वजह होगी ना, सोचो। वो इसलिए क्योंकि ये बंदा जंगल का पूरा गेम बदलना चाहता है और जिस टाइगर से हर कोई डरता है ये खुद उसका शिकार करना चाहता है। क्या सोच रहे हो, बंदूक गोली और बड़े बड़े हथियार? जी बिल्कुल नहीं, उससे भी खतरनाक लॉर्ड ने इस बार दिमाग से किया है टाइगर का शिकार। हिंदुस्तान से लेकर पाकिस्तान जो टाइगर पे मरता था वो इसको खुद अपने हाथों से मारना चाहता है, क्योंकि टीवी पे चल रही है न्यूज, टाइगर गद्दार बन के देश को बेचना चाहता है। शेरो शायरी अब हम बंद करेंगे, टाइगर हीरो से विलन बना कैसे ये जानने के लिए तुम्हें दिवाली पे पटाखे नहीं टिकट खरीदने पड़ेंगे। हाँ जी, सबसे बड़ा सवाल जिसका जवाब एकदम पहले चाहिए तुमको, tiger वर्सेस pathaan दोनों फिल्मों में अंतर है क्या और बेस्ट वाली कौन सी है? जवाब एकदम ईमानदारी वाला दूंगी। pathaan खड़ी थी दो पैरों पे, दोनों पे लिखा था एक्शन एक्शन दे दनादन action. Hollywood style fashion cinema जिसमें स्टंट्स और वीएफएक्स पे पूरा जोर डाला था, फिल्म के लेवल को बड़ा दिखाने के लिए इंडियन सिनेमा का गेम बदल दिया था उसने। टाइगर के पास भी दो पैर हैं, लेकिन एक का नाम एक्शन है तो दूसरे का इमोशन। जी बॉस, टाइगर एक स्टोरी बेस्ड फैमिली फिल्म है, सिर्फ स्टाइल बेस्ड सिनेमा नहीं है। फिल्म में जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है उसका एक पास्ट कनेक्शन भी एक्सप्लेन किया जाता है, इसी वजह से tiger 3 की कहानी ज्यादा डिटेल्स में आती है। चौंक जाओगे तुम ये सुनकर कि ये पहली salman khan फिल्म है जो salman khan फिल्म बिल्कुल नहीं है, माने हीरो कहानी को नहीं कहानी हीरो को नचा रही है। काफी सस्पेंस ट्विस्ट एंड टर्न्स बनाने की कोशिश भी होती है, जैसे रेस फ्रेंचाइज में दिमाग घूमता है ना, ठीक वैसा गेम भी है फिल्म के अंदर। देखो pathaan वर्सेस टाइगर में कौन सी फिल्म ज्यादा बढ़िया है इसका जवाब हर किसी के पास अपना अपना होगा, लेकिन एक बात बोलूंगी मैं जो सबके लिए सेम रहेगी, जिसको pathaan पसंद आई उसको tiger 3 खराब बिल्कुल नहीं लगेगी। अगर कोई बोलता है नहीं pathaan बढ़िया था टाइगर घटिया, झूठ। कोई बोलता है टाइगर बहुत बढ़िया है यार pathaan में तो ऐसा कुछ भी नहीं था, वो भी झूठ। दोनों फिल्में एक साथ हैं, एक जगह पे हैं, एक जैसी हैं, ऑनेस्ट आंसर। मुझे पर्सनली यार स्पाई यूनिवर्स की सबसे बढ़िया चीज ये लगती है कि ये हीरो के नाम पे पब्लिक को थिएटर बुला तो लेते हैं, लेकिन अंदर ऐसे विलन से मुलाकात करवाते हैं जो हीरो से ज्यादा इज्जत कमा के जाता है, और इनकी कहानी भी बड़ी इंटरेस्टिंग होती है सुनने में। emraan hashmi इस फिल्म में हाथों से लड़ने वाला काम नहीं करते, वो पुराना हो गया है, ये सिर्फ दिमाग और डायलॉग से हीरो की बैंड बजाते हैं। काफी टाइम बाद कोई ऐसा विलन आके खड़ा हुआ salman khan के सामने जो डरता नहीं डराता है, वक्त जरूर लगा, लेकिन इमरान को वो मिला जो ये डिजर्व करते हैं। और salman khan का कमबैक जिसके सिर्फ सपने देखे हैं हमने इस पूरे साल, वो सच हो गया भैया। थाली लेकर आओ, बुरी नजर उतार लो। टाइगर में उनका स्क्रीन प्रेजेंस देखकर मुझे समझ आया, सिर्फ एक्टर किसी फिल्म को बर्बाद नहीं करता, कभी-कभी गलत फिल्म भी एक अच्छे एक्टर को बर्बाद कर देती है। किसी का भाई किसी की जान जैसी वाहियात मूवीज का अगर पूरा इल्जाम आप सलमान पे डालते हो तो सरासर चीटिंग है ये। tiger 3 में salman khan का कैरेक्टर फायर है सर। पब्लिक के साथ उनका वो स्ट्रॉन्ग कनेक्शन जो मास सिनेमा का पापा बनाता है उनको, वो अभी जिंदा है। एक्शन सीन्स का लेवल ही अलग है, एकदम तोड़ फोड़, हाथ पैर बंदूक हेलीकॉप्टर आसमान, हर जगह सिर्फ सलमान ही सलमान। हाँ, डायलॉग वाला पार्ट थोड़ा वीक है, उसमें गलती राइटिंग की है दोस्त, लेकिन सलमान पूरी कोशिश करते हैं हर सीन को बड़ा बनाने की। और एक बात बोलूं, अगर सलमान को हटा के आप किसी दूसरे एक्टर को टाइगर बनाने की कोशिश करोगे ना, यही फिल्म बुरी तरह पिटेगी। अभी भी जिसको समझ में नहीं आया कि सलमान को टाइगर की नहीं टाइगर को सलमान की जरूरत है, आप लोगों के लिए सिर्फ दो शब्द है मेरे पास, भाड़ में जाओ। बॉस, हम तुम तैयार होके गए थे थिएटर सलमान वर्सेस इमरान के लिए, लेकिन असली सरप्राइज तो कोई और ही निकला भैया। katrina kaif बंदी के करियर की बेस्ट परफॉर्मेंस है tiger 3, लिटरली फाड़ के रख दिया। एक्शन सीन्स में तो पूरे थिएटर की आंखें फटी रह गईं। मैंने बोला ना ऊपर, ये शायद salman khan की सबसे कम salman khan वाली फिल्म है। उसका एक रीजन कैटरीना का 51% रोल है इस फिल्म में, जी हाँ, हीरो से ज्यादा। टॉवल सीन के चर्चे पहले से हो रहे थे, लोग बोले सिर्फ इसीलिए जाएंगे थिएटर। वादा है थिएटर से निकल के आपको और भी रीजंस मिलेंगे कैटरीना की तारीफ करने के। और वो चीज जिसके लिए आप तड़प रहे हो, हाँ है यार फिल्म में वो कैमियो जिसके बारे में सोचते ही दिमाग में सिर्फ एक नाम आता है, करण अर्जुन। कमाल की बात यह है कि pathaan से ज्यादा लंबा मौका दिया है फैंस को अपने फेवरेट स्टार्स को सेलिब्रेट करने का। ये वाला सीन और एक नेशनल एंथम वाला सीन वो पूरे फिल्म की हाईलाइट है बिना किसी शक। हाँ, एक चीज जरूर बोलूंगी मैं, कुछ जगह पे ना पावरफुल सीन्स भी थोड़े ठंडे फील होते हैं, वो उतना बड़ा नहीं बन पाते जितना सोचा था। उसका रीजन सिद्धार्थ आनंद है, जिन्होंने pathaan में एस आर के के एक एक एक्शन सीन को इतना बड़ा बना के दिखाया कि सीटियां तालियां रुकी नहीं पूरे 2 घंटे। मनीष शर्मा ने शुरुआत अच्छी की है tiger 3 से, वो ऐसा सिनेमा बनाते नहीं है, लेकिन एलिवेशन माने छोटे सीन्स को बड़ा दिखाना वहां चूक गए। तो यार मेरी तरफ से tiger 3 को मिलेंगे 5 में से पूरे 3.5 स्टार्स। पहला तो action with emotion, tiger 3 एक कंप्लीट फिल्म है, सब कुछ है अंदर। दूसरा, शुरुआत से एंड तक एक एंगेजिंग कहानी, धोखा, सस्पेंस, सरप्राइजेस, 2 घंटे का बेस्ट इस्तेमाल। तीसरा, salman khan कमबैक, इनको वेलकम करो दोनों हाथों से, फालतू का हेट नहीं चाहिए, एफर्ट्स डाले हैं पूरे पूरे, सिनेमा को फेस्टिवल बनाया है। emraan hashmi कमबैक को भी कम मत समझना, बिना एक्शन बिना ज्यादा डायलॉग सिर्फ लुक्स पे हीरो को किल करना, कोई सीखे इनसे। और आधा स्टार तो कैटरीना की करियर बेस्ट परफॉर्मेंस, एक्शन में तो भाई मुंह खुला रह गया मेरा, दीपिका के अगेंस्ट इनकी स्पाई फिल्म सोच के रोंगटे खड़े हो गए। नेगेटिव्स में यार एक शिकायत मेरी है राइटिंग वाली, वो टाइगर मरा नहीं हारा नहीं वाला डायलॉग हटा दो, उसके अलावा कुछ और याद नहीं रहता।
दूसरी शिकायत वही, फिल्म को एलिवेट करने में चूक गए थोड़ा सा डायरेक्टर सर। यही फिल्म एकदम दूसरी फिल्म बन जाती अगर सिद्धार्थ आनंद इसको ऊपर उठाते। अब आप लोग इतना प्यार से देखते हो मेरा वीडियो तो एक फाइनल टिप जरूर देके जाऊंगी। tiger 3 खत्म होने के बाद गाना सुनते सुनते सीट से उठकर घर मत चले जाना, वहां पे एक जबरदस्त सरप्राइज आपका वेट कर रहा है। एक्चुअली दो हैं, एक आंखों के सामने है, दूसरा दिमाग में सोचना पड़ेगा। ठीक, हैप्पी दिवाली सबको। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.